भगवान Vishwakarma दिव्य वास्तुकार। भगवान Vishwakarma, जिन्हें अक्सर दिव्य वास्तुकार कहा जाता है, हिंदू पौराणिक कथाओं में शिल्प कौशल, वास्तुकला और इंजीनियरिंग के देवता के रूप में एक प्रतिष्ठित स्थान रखते हैं। ऐसा माना जाता है कि वह भौतिक संसार का निर्माता है, जिसमें देवताओं के महल, स्वर्गीय हथियार और जटिल रथ शामिल हैं। भगवान Vishwakarma न केवल कारीगरों और शिल्पकारों द्वारा बल्कि इंजीनियरों, वास्तुकारों और तकनीकी व्यवसायों से जुड़े लोगों द्वारा भी पूजे जाते हैं। जन्म और वंश। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार Vishwakarma का जन्म Satya Yuga, हिंदू ब्रह्मांड विज्ञान में चार युगों या युगों में से पहला, के दौरान हुआ था। उन्हें अक्सर ब्रह्मांड के निर्माता Brahma के पुत्र के रूप में वर्णित किया जाता है। देवताओं के महलों के design और निर्माण का श्रेय Vishwakarma को दिया जाता है। वह पांडवों के शाही शहर इंद्रप्रस्थ और देवताओं के राजा इंद्र के निवास स्थान स्वर्ग की भव्यता के पीछे का मास्टरमाइंड है। यह भी कहा जाता है कि उन्होंने भगवान शिव के लिए सोने की Lanka का निर्माण किया था, जिस पर बाद में Ravana ने शासन किया। उनकी अन्य कृतियों में देवताओं के लिए उड़ने वाले रथ जैसे Pushpaka Vimana और वज्र, इंद्र के वज्र जैसे प्रसिद्ध हथियार शामिल हैं। Vishwakarma का प्रभाव मिथक और किंवदंतियों से परे तक फैला हुआ है। आधुनिक समय में वह नवाचार, कौशल और सृजन की भावना का प्रतीक है। सर्वोच्च कारीगर के रूप में उनकी छवि लाखों शिल्पकारों, इंजीनियरों और बिल्डरों को प्रेरित करती है, जो सृजन के प्रत्येक कार्य में दिव्य क्षमता की याद दिलाती है। इस प्रकार भगवान Vishwakarma एक कालजयी व्यक्तित्व के रूप में खड़े हैं, जो दिव्य और व्यावहारिक की दुनिया को जोड़ते हैं, आध्यात्मिकता को शिल्प कौशल के साथ जोड़ते हैं। उनका जीवन और विरासत हमें हमारे आसपास की दुनिया को आकार देने में कौशल, रचनात्मकता और समर्पण के महत्व की याद दिलाती है।